ओम शांति। विश्व कल्याणकारी त्रिकालदर्शी त्रिलोकीनाथ शिव बाबा हमें अपने समान मास्टर त्रिकालदर्शी बना देते हैं। तीनों लोकों का, तीनों कालों का ज्ञान देकर आत्मा को परदर्शन, परचिंतन से मुक्त कर स्वदर्शन चक्रधारी बना देते हैं। तो ऐसा वंडरफुल बाबा जो हमें ज्ञान और योग के अस्त्र शस्त्र देकर विकारों को सदाकाल के लिए समाप्त करने की विधि बता देते हैं। इस संगम युग पर हमें प्रतिपल ज्ञान और योग से संपन्न बना रहे हैं और हम भी स्वदर्शन चक्रधारी बनकर विकर्मों को विनाश कर पतित से पावन बनने की इस मंजिल की ओर बढ़ते जा रहे हैं। तो आज की मुरली हमें स्वदर्शन चक्रधारी लाइट हाउस माइट हाउस बनाने वाली है। तभी हम सुनते हैं बाबा के अमूल्य मधुर महावाक्य। तो आज है 3 फरवरी 2024। बाबा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे स्वदर्शन चक्रधारी भव। सभी स्वीकार करेंगे इस वरदान को। तुम्हें लाइट हाउस बनना है। अपने को आत्मा समझो, इसमें गफलत नहीं करो। बिल्कुल अपने को आत्मा समझो, स्वीकार करो। प्रश्न है, तुम सबसे वंडरफुल स्टूडेंट हो, कैसे? ना वंडरफुल स्टूडेंट हैं। उत्तर है, तुम रहते गृहस्थ व्यवहार में हो, फैमिलीज में रहते हैं, शरीर निर्वाह के लिए 8 घंटा कर्म भी करते हो, साथ साथ भविष्य 21 जन्मों के लिए भी 8 घंटा बाप समान बनाने की सेवा करते हो। सब कुछ करते, बाप और घर को याद करते हो। यही तुम्हारी वंडरफुल स्टूडेंट लाइफ है। नॉलेज बहुत सहज है, सिर्फ पावन बनने की मेहनत करते हो। बहुत वंडरफुल स्टूडेंट लाइफ है। ऐसी लाइफ देखी है कभी?
ओम शांति। बाप बच्चों से पूछते हैं, हम्म, नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार। मूल वतन भी नंबरवार जरूर याद आता होगा। सबको एक जैसे तो नहीं याद आता ना। बच्चों को यह भी जरूर याद आता होगा कि हम पहले शांति धाम के रहने वाले हैं। याद आ रहा है सबको? फिर आते हैं सुख धाम में। बिल्कुल बुद्धि में क्लियर कट पिक्चर आती रहे। यह तो जरूर अंदर में समझते होंगे। मूल वतन से लेकर यह जो सृष्टि का चक्र है वह कैसे फिरता है, यह भी बुद्धि में है। इस समय हम ब्राह्मण हैं, चक्र घुमाते रहेंगे सभी अंदर ही अंदर। फिर देवता, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र बनेंगे। यह तो बुद्धि में चक्र चलना चाहिए ना। बच्चों की बुद्धि में यह सारी नॉलेज है, है ना? बिल्कुल क्लियर नॉलेज है। बाप ने समझाया है, आगे नहीं जानते थे, अभी तुम ही जानते हो। दिन प्रतिदिन तुम्हारी वृद्धि होती रहेगी। बहुतों को सिखलाते रहते हो। जरूर पहले तुम ही स्वदर्शन चक्रधारी बनेंगे। यहाँ तुम बैठे हो, बुद्धि से जानते हो वह हमारा बाप है। ऐसे कोई स्थूल नेत्र से नहीं जानते, कोई लौकिक रीति से नहीं जानते, परंतु बुद्धि से जानते हैं कि वो हमारा बाप है, वो ही सुप्रीम टीचर है, सिखलाने वाला। ये जानते हैं कि ये कौन पढ़ा रहे हैं हमें, बाबा पढ़ा रहे हैं। उसने ही समझाया है हम चौरासी का चक्र कैसे लगाते हैं। बुद्धि में जरूर याद होगा ना। यह बुद्धि में हर वक्त याद करना है। लेसन कोई बड़ा नहीं है, सेकंड का लेसन है। बुद्धि में रहता है कि हम कहाँ के रहवासी हैं। दुनिया में भी किसी को बोलो या पूछो कहाँ रहते हो, तो कितना सेकंड लगता है। बुद्धि में तुरंत वो स्थान भी आ जाता है, सब कुछ एज it is याद आ जाता है। तो ऐसे ही बस सेकंड लगता है।
तो हम कहाँ के रहवासी हैं? फिर यहाँ कैसे पाठ बजाने आते हैं? चौरासी का चक्र है। सतयुग में इतने जन्म, त्रेता में इतने जन्म। यह चक्र तो याद करेंगे ना। बिल्कुल हम गुजरे हैं इन युगों से, इन स्थितियों से। अपना जो पोजीशन मिला है, पाठ बजाया है, वह भी जरूर बुद्धि में याद रहेगा। कहेंगे हम यह डबल सिरताज थे, फिर सिंगल ताज वाले बने। बिल्कुल ड्रामा एक्यूरेट बुद्धि में फिक्स हो गया है। फिर सारी राजाई ही चली गई। चक्र घूम रहा है ना सबकी बुद्धि में, तमु प्रधान बन गए। यह चक्र तो फिरना चाहिए ना, इसलिए नाम ही रखा है। क्या नाम है सबका? स्वदर्शन चक्रधारी। आत्मा को ज्ञान मिला हुआ है, आत्मा को दर्शन हुआ है, स्वदर्शन। आत्मा जानती है हम ऐसे ऐसे चक्र लगाते हैं। अब फिर, अब कौन सा टाइम है? जाना है घर। बाप ने कहा है मुझे याद करो तो घर पहुंच जाएंगे। यही विधि है। ऐसे भी नहीं है कि इस समय तुम उस अवस्था में बैठ जाएंगे। नहीं, बाहर की बहुत बातें बुद्धि में आ जाती हैं। किसको क्या याद आता होगा, किसको क्या याद आता होगा, होता है ऐसे योग में बैठते हैं तो। यहाँ तो बाप कहते हैं और सब बातों को समेट एक को ही याद करो। श्रीमत मिलती है, उस पर चलना है। स्वदर्शन चक्रधारी बनकर तुमको अंत तक पुरुषार्थ करना है, अंत तक पुरुषार्थ करना है। पहले तो कुछ पता नहीं था, अब तो बाप बतलाते हैं, उनको याद करने से सब कुछ याद आ जाता है। तो बाबा कहते हैं उनको याद करने से सब कुछ आ जाता है। रचयिता और रचना के आदि मध्य अंत का सारा राज बुद्धि में आ जाता है।
यह तो सबक यानी पाठ मिलता है, उसको तो घर में भी याद कर सकते हो। यह है बुद्धि से समझने की बात। ये सारी बात बुद्धि की है। तो चलते फिरते उठते बैठते कहीं भी रहते ये चक्र फिरता रहना चाहिए। तुम वंडरफुल स्टूडेंट हो। बाप ने समझाया है, आठ घंटा आराम भी भल करो, आठ घंटा शरीर निर्वाह के लिए काम भी भल करो, वह धंधा आदि भी करना है। साथ में यह जो बाप ने धंधा दिया है आप समान बनाने का, यह भी शरीर निर्वाह हुआ ना। वह है अल्पकाल के लिए, यह है इक्कीस जन्म शरीर निर्वाह के लिए। तो इस पर कितना जोर देना है, है ना। तुम जो पार्ट बजाते हो उसमें इसका भी बहुत भारी महत्व है। ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है, पुरुषार्थ करना, याद करना। जो जितनी मेहनत करते हैं उतनी ही फिर बाद में भक्ति में उनकी पूजा होती है। सारा ड्रामा में जो कुछ भी हम किरदार निभाते हैं, पार्ट बजाते हैं, उसका आधार संगम युग का ये पुरुषार्थ है। यह सब धारणा तुम बच्चों को ही करनी है। तुम बच्चे पाठधारी हो। बाबा तो सिर्फ ज्ञान देने का पाठ बजाते हैं, बाकी शरीर निर्वाह के लिए पुरुषार्थ तुम करेंगे। बाबा तो नहीं करेंगे ना। बाप तो आते ही हैं बच्चों को समझाने के लिए कि यह वर्ल्ड की हिस्ट्री, ज्योग्राफी कैसे कैसे रिपीट होती है, चक्र कैसे फिरता है, यह समझाने के लिए ही आते हैं। युक्ति से समझाते रहते हैं। बाप समझाते हैं, बच्चे गफलत मत करो। क्या करो फिर? स्वदर्शन चक्रधारी अथवा लाइट हाउस बनना है, सबको रास्ता बताना है, स्वदर्शन चक्रधारी बनना है, अपने को आत्मा समझना है, गफलत नहीं करनी है। यह तो जानते हो, शरीर बिना आत्मा पाठ बजा नहीं सकती।
मनुष्यों को कुछ भी पता नहीं है। भल तुम्हारे पास आते हैं, अच्छा अच्छा करते हैं, परंतु स्वदर्शन चक्रधारी नहीं बन सकते हैं। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट बात है, बहुत प्रैक्टिस करनी पड़ती है। ऐसे नहीं कि बस सुन लिया, सेवन डेज कोर्स कर लिया, हो गया, नहीं। तो प्रैक्टिस करते करते आत्मा इतनी ज़्यादा ज्ञान को अपने भीतर समा लेती है, तो जहाँ भी जाती है जैसे ज्ञान का सागर बन जाती है। तो बाबा कहते हैं जैसे स्टूडेंट पढ़कर टीचर बन जाते हैं, फिर कॉलेज में पढ़ाते हैं और धंधे में लग जाते हैं। तुम्हारा धंधा ही है क्या बनना, क्या बनेंगे सभी? टीचर बनना। सबको स्वदर्शन चक्रधारी बनाओ, सबको सृष्टि के आदि मध्य अंत का राज बताओ। बच्चों ने चित्र बनाया, कौन सा? डबल सिरताज राजाएं, फिर सिंगल ताज वाले राजाएं कैसे बनते हैं? यह तो ठीक है, परंतु कब से कब तक डबल ताज वाले थे, कब से कब तक सिंगल ताज वाले बने, फिर कैसे और कब राज्य छीना गया, वह डेट्स लिखनी चाहिए। बाबा चाहते हैं डिटेल में लिखें। यह बेहद का बड़ा ड्रामा है, यह सर्टेन है, हम फिर से देवता बनते हैं, कोई डाउट नहीं है, पक्का है। अभी ब्राह्मण है, ब्राह्मण ही संगम युग के हैं। यह किसको मालूम नहीं जब तक तुम न बताओ। यह तुम्हारा अलौकिक जन्म है। लौकिक और पारलौकिक से वर्षा मिलता है, अलौकिक से वर्षा नहीं मिल सकता। इन द्वारा बाप तुमको वर्षा देते हैं, गाते भी हैं। हे प्रभु, ऐसे कभी नहीं कहेंगे हे प्रजापिता ब्रह्मा, कहते हैं ऐसे कोई नहीं। लौकिक और पारलौकिक बाप को याद करते हैं। यह बातें कोई नहीं जानते, तुम जानते हो। पारलौकिक बाप का है अविनाशी वर्षा, लौकिक बाप का है विनाशी वर्षा। ये सारी बातें केवल हम समझ सकते हैं, दुनिया वाले नहीं समझ सकते। समझो कोई राजा का बच्चा है, पांच करोड़ वर्षा मिलता है और बेहद के बाप का वर्षा सामने देखेंगे तो कहेंगे उनकी भेंट में तो यह अविनाशी वर्षा है और वह तो सब खत्म होने वाला है। आज के जो करोड़पति हैं उन्हों को माया चटकी हुई है, वह आएंगे नहीं, है ना। इतना पैसा होता है ना तो फिर भगवान की बातें वो बुद्धि में नहीं रहती, उन्हें तो लगता है यही स्वर्ग है। बाप है गरीब निवास। भारत बहुत गरीब है। भारत में बहुत मनुष्य भी गरीब हैं। अब तुम बहुतों का कल्याण करने का पुरुषार्थ कर रहे हो। अक्सर करके बीमारों को वैराग्य आता है। हम्म, बीमारी होती है ना तो बहुत वैराग्य आता है, शरीर से बहुत वैराग्य आता है। समझते हैं जीना क्या काम का, ऐसा रास्ता मिले जो मुक्ति धाम चले जाएं। मन करता है ना कि हे भगवान बस मुझे उठा लो। दुख से छूटने लिए मुक्ति मांगते हैं। सतयुग में मांगते नहीं, वहां कोई बीमारी नहीं होता क्योंकि वहां दुख नहीं है। यह बातें अब भी तुम समझते हो। बाबा के बच्चे वृद्धि को पाते रहेंगे। जो सूर्यवंशी चंद्रवंशी देवता बनने वाले हैं वो ही आकर ज्ञान लेंगे। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार। यह ज्ञान बाप बगैर कोई दे नहीं सकते। अब तुम बेहद के बाप को छोड़ कहां भी नहीं जाएंगे। अगर पहचान हो गई ना कि ये बेहद का बाप है तो मतलब ही नहीं कहीं छोड़कर जाएं। जिनका बाप के साथ लव है वह समझ सकते हैं नॉलेज तो बहुत सहज है, बाकी पावन बनने में माया विघ्न डालती है। कोई भी बात में गफलत की तो गफलत से ही हारते हैं, तो गफलत नहीं करनी है। इनका मिसाल बॉक्सिंग से अच्छा लगता है। बॉक्सिंग में एक दो से जीत पहनते हैं। बच्चे जानते हैं माया हमको हरा देती है, गुस्सा मारती है ना, हरा देती है। बाप कहते हैं क्या करो, जीतनी है ना, है ना, ये बाजी जीतनी है। मीठे बच्चे अपने को आत्मा समझो। कब हारते हैं? जब देह समझते हैं। बाप खुद समझते हैं इसमें मेहनत है।
बाप बहुत सहज बताते हैं, हम आत्मा हैं, एक शरीर छोड़े दूसरा लेते हैं। बिल्कुल स्थिति में स्थित होंगे, हम आत्मा हैं, एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं, पाठ बजाते हैं। बेहद बाप के बच्चे हैं। यह अच्छी रीति पक्का करना है, बिल्कुल पक्का। बाबा फील करते हैं माया इनका बुद्धि योग तोड़ देती है। नंबरवार तो है ही, देखो बाबा तो फील करते हैं, हम फील करते हैं। बाबा कहते हैं नंबरवार तो है ही, इस ही हिसाब से राजधानी बनती है। माया कितना बुद्धि योग तोड़ पाती है या नहीं तोड़ पाती, नंबरवार बनते हैं इस हिसाब से राजधानी बनती है। तो बाबा कहते हैं इस ही हिसाब से राजधानी बनती है। सब एक रस हो जाए, हम्म, तो राजाई ना बने, है ना। राजा रानी प्रजा साहूकार सब बनने हैं। यह बातें तुम्हारे सिवाय कोई नहीं जानते हैं। यह सब भीतर ही भीतर अंदर गहराई में आत्मा के बीच में अंदर ही अंदर मन में बुद्धि में कश्मकश चलती रहती है। तो हम ही जानते हैं हम अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हैं। यह सब बातें तुम्हारे में भी अनन्य जो हैं उनको याद रहती हैं। यह बातें कभी भूलनी नहीं चाहिए। बच्चे जानते हैं, हम भूल जाते हैं, नहीं तो बहुत खुशी रहनी चाहिए। हम विश्व के मालिक बनते हैं। पुरुषार्थ से ही बना जाता है, सिर्फ कहने से नहीं। बाबा तो आने से ही पूछते हैं, बच्चे सावधान, स्वदर्शन चक्रधारी होकर बैठे हो। बैठे हैं सभी स्वदर्शन चक्रधारी होकर। बाप भी स्वदर्शन चक्रधारी है ना, जो इसमें प्रवेश करते हैं। मनुष्य तो समझते हैं विष्णु है स्वदर्शन चक्रधारी, हम्म, उनके हाथ में स्वदर्शन चक्र दिखाते हैं ना। उनको यह पता ही नहीं है कि यह लक्ष्मी नारायण है, है ना। ये भी पता नहीं है कि विष्णु लक्ष्मी और नारायण का कंबाइंड स्वरूप है। इन्हों को ज्ञान किसने दिया?
जिस ज्ञान द्वारा इन्होंने यह लक्ष्मी नारायण का पद पाया, दिखाते हैं स्वदर्शन चक्र से मारा। दिखाते हैं ना ऐसे शास्त्रों में कहानियां बताते हैं। तुमको यह चित्र बनाने वालों पर हंसी आती है। विष्णु है निशानी कंबाइंड गृहस्थ आश्रम की। चित्र शोभता है, बाकी यह कोई राइट चित्र नहीं है। हम्म, ऐसे कोई कंबाइंड स्वरूप होता नहीं है, वैसे शोभता है चित्र। पहले तुम नहीं जानते थे। चार भुजा वाला यहाँ कहाँ से आया? इन सब बातों को तुम्हारे में भी नंबरवार जानते हैं। बाप कहते हैं सारा मदार तुम्हारे पुरुषार्थ पर है। बाप की याद से ही पाप कटते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि बाबा की याद से पाप कटते हैं। वो कोई स्थूल हथियार से पापियों का गला नहीं कटता है। सबसे जास्ती नंबर वन यह पुरुषार्थ चलना है याद करने का। टाइम तो बाप ने दिया है, गृहस्थ व्यवहार में भी रहना है, नहीं तो बच्चों आदि को कौन संभालेगा। वह सब कुछ करते भी प्रैक्टिस करनी है, बाकी और कोई बात नहीं है। श्री कृष्ण के लिए दिखाया है। क्या दिखाते हैं? अकासुर बकासुर आदि को स्वदर्शन चक्र से मारा है। अब यह तुम समझते हो, चक्र आदि की तो बात ही नहीं है। हम्म, ये तो अपने अंदर के विकारों को काटना है, खत्म करना है स्वदर्शन चक्र से। बाबा कहते हैं कितना फर्क है। यह बाप ही समझाते हैं, मनुष्य मनुष्य को समझा नहीं सकते, मनुष्य मनुष्य की सदगति कर नहीं सकते। रचता और रचना के आदि मध्य अंत का राज कोई समझा नहीं सकेंगे। स्वदर्शन चक्र का अर्थ क्या है सो भी अब बाप ने ही समझाया है। शास्त्रों में तो कहानियां ऐसी बनाई हैं जो बात मत पूछो, बहुत रोचक कथाएं हैं। देवताओं को भी हिंसक बना दिया है। अब इन सब बातों पर एकांत में बैठ विचार सागर मंथन करना होता है। कौन से अस्त्र हैं, कौन से शस्त्र हैं, कौन सा स्वदर्शन चक्र है, कौन सी गदा है, तो एकांत में बैठकर मंथन करो। रात्रि को जो बच्चे पहरा देते हैं उन्हें टाइम बहुत अच्छा मिलता है।
वह बहुत याद कर सकते हैं। बाप को याद करते स्वदर्शन चक्र भी फिराते रहो। याद करेंगे तो खुशी में नींद भी फिट जाएगी। जिसको धन मिलता है वह बहुत खुशी में रहता है, कभी झुटके नहीं खाएगा। तुम जानते हो हम एवर हेल्दी वेल्दी बनते हैं, तो झुटके आने चाहिए? नहीं आने चाहिए ना। तो इसमें अच्छी रीति लग जाना चाहिए। यह भी अब बाप जानते हैं, ड्रामा अनुसार जो कुछ चलता है वह ठीक है, फिर भी पुरुषार्थ कराते रहते हैं। तो बाबा को अफसोस नहीं होता कोई जास्ती कोई कम पुरुषार्थ करते हैं तो। अब बाप शिक्षा देते हैं। ऐसे बहुत हैं जिनमें न ज्ञान है न योग है। कोई बुद्धिवान विद्वान आदि आ जाए तो बात कर ना सके। सर्विसेबल बच्चे जानते हैं हमारे पास कौन-कौन समझाने वाले अच्छे हैं। फिर बाप भी देखते हैं यह बुद्धिवान पढ़ा लिखा आदमी अच्छा है और समझाने वाला बुद्धू है, तो खुद प्रवेश कर उनको उठा सकते हैं। ऐसे भी बाबा सेवा करते हैं। तो जो सच्चे बच्चे हैं वह कहते हैं हमारे में तो इतना ज्ञान नहीं था जितना बाप ने बैठ इनको समझाया। फील होता है ना कि हमें तो ये पता ही नहीं था, तो पता चलता है कि खुद बाबा ने आकर इनको ये समझाया। कोई को तो अपना अहंकार आ जाता है, हम्म, सच्चे नहीं होते ना, तो अहंकार आ जाता है। यह भी उनका आना, मदद करना ड्रामा में पाठ नूंदा हुआ है। ड्रामा बड़ा विचित्र है, यह समझने में बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए। अब तुम बच्चे जानते हो हम वह राजधानी स्थापन कर रहे हैं जिसमें सब गोरे ही गोरे थे। हम्म, शरीर से भी और अंतरात्मा भी गोरी थी, पवित्र। काले वहां होते नहीं। यह भी तुम गोरा और काला चित्र बनाकर लिखो। तिरसठ जन्म काम चिता पर बैठ ऐसे हम्म, काले बन पड़े हैं। आत्मा ही बनी है। लक्ष्मी नारायण का भी काला चित्र बनाया है। यह नहीं समझते कि आत्मा काली बनती है, प्रतीकात्मक रूप में देह को काला दिखा देते हैं।
यह तो सतयुग के मालिक गोरे थे, फिर काम चिता पर बैठने से काले बनते हैं। आत्मा पुनर्जन्म लेते लेते तमो प्रधान बनती है, तो आत्मा भी काली और शरीर भी काला हो जाता है। तो हंसी हंसी में पूछ सकते हो, लक्ष्मी नारायण को कहा काला कहा गोरा क्यों दिखाया है? कारण हम्म, सेवा करने की विधि है, ज्ञान तो है नहीं। श्री कृष्ण ही गोरा, फिर श्री कृष्ण ही सांवरा क्यों बनाते हैं? यह तो तुम अभी जानते हो, वो तो अलग-अलग कहानियां बताते हैं, परंतु यथार्थ बात क्या है यह हम अब जानते हैं। तुमको अभी ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है।
अच्छा मीठे मीठे सिक्के रूहानी बच्चों पे रूहानी बाप दादा का दिल जान सिको प्रेम से नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार याद प्यार और गुड मॉर्निंग।
रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार पहला, खुशी से भरपूर रहने के लिए एकांत में बैठ मिले हुए ज्ञान धन का सिमरण करना है। पावन व सदा निरोगी बनने के लिए याद में रहने की मेहनत करनी है। सेकंड पॉइंट, बाप समान मास्टर ज्ञान सागर बन, सबको स्वदर्शन चक्रधारी बनाना है, लाइट हाउस बनना है। भविष्य 21 जन्म के शरीर निर्वाह के लिए रूहानी टीचर जरूर बनना है। आज का वरदान है त्रिकालदर्शी स्थिति द्वारा तीनों कालों का स्पष्ट अनुभव करने वाले मास्टर नॉलेजफुल भव। मास्टर नॉलेजफुल कैसे बनेंगे? जब त्रिकालदर्शी स्थिति से तीनों कालों का स्पष्ट अनुभव करेंगे। जो त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित रहते हैं वह एक सेकंड में तीनों कालों को स्पष्ट देख सकते हैं। एक सेकंड में कल क्या थे, आज क्या है और कल क्या होंगे, उनके आगे सब स्पष्ट हो जाता है।
जैसे कोई भी देश में जब टॉप पॉइंट पर खड़े होकर, बिल्कुल टॉप पॉइंट पर खड़े होकर सारे शहर को देखते हैं तो मजा आता है। ऐसे ही संगम युग टॉप पॉइंट है, इस पर खड़े होकर बुद्धि को बिल्कुल टॉप पॉइंट पर खड़े कर दो, तीनों कालों को देखो और फलक से कहो, क्या कहेंगे कि हम ही देवता थे और फिर से हम ही बनेंगे। इसी को कहते हैं मास्टर नॉलेजफुल। बिल्कुल ये स्पष्ट अनुभव हो, बुद्धि में क्लियर पिक्चर हो। स्लोगन है, हर समय अंतिम घड़ी है, स्मृति से एवर रेडी बनो। हर घड़ी अंतिम घड़ी, इसलिए एवर रेडी ना। तो आज सभी स्वदर्शन चक्रधारी बनने का पुरुषार्थ करेंगे। बार बार बुद्धि में स्वदर्शन चक्र फिरता रहे। हम्म, सबसे पहले परम धाम से मैं आत्मा सृष्टि चक्र में आई, अनादि स्वरूप, फिर आदि स्वरूप, फिर पूज्य स्वरूप, फिर ब्राह्मण स्वरूप, फिर फरिश्ता स्वरूप और फिर अनादि स्वरूप। तो ये स्वदर्शन चक्र बार बार फिराते रहो और विकर्मों का, विकारों का गला काटते रहो। अच्छा, ओम शांति।
ये दिल हर पल गाता रहता एहसान तुम्हारा ओ बाबा।
ये दिल हर पल गाता रहता एहसान तुम्हारा ओ बाबा। बदली हमारी किस्मत पाके प्यार तुम्हारा ओ बाबा।
बदली हमारी किस्मत पाके प्यार तुम्हारा ओ बाबा।
प्यार तुम्हारा ओ बाबा, प्यार तुम्हारा ओ बाबा। ओ
हम खुश नसीब हैं बाबा, तेरे स्नेह से पल रहे हैं, दामन में भर के खुशियाँ फूलों सा खिल रहे हैं, फूलों सा खिल रहे हैं।
ये आँखें करती रहती बस दीदार तुम्हारा ओ बाबा।
ये दिल हर पल गाता रहता एहसान तुम्हारा ओ बाबा।
मिलता असीम सुख मन को बस तेरी ही यादों में, दिल और नहीं कुछ चाहे, आकर तेरी बाहों में, आकर तेरी बाहों में।
अब तो तुझ पर बलिहार है जीवन ये सारा ओ बाबा। ये दिल हर पल गाता रहता एहसान
तुम्हारा ओ बाबा।
ओ, ओ, परम धाम से आकर हमें क्या से क्या बनाया, सदज्ञान के हीरे मोती दे हमको खूब सजाया, दे हमको खूब सजाया।
शब्दों में तेरे उपकार का इजहार करूँ कैसे ये दिल हर पल गाता रहता एहसान तुम्हारा ओ बाबा। बदली हमारी किस्मत पाके प्यार तुम्हारा ओ बाबा। उपकार तुम्हारा ओ बाबा, एहसान तुम्हारा ओ बाबा। उपकार तुम्हारा ओ बाबा, एहसान तुम्हारा ओ बाबा। प्यार तुम्हारा ओ बाबा, प्यार तुम्हारा ओ बाबा। ओ, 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 ओ।